दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि आप अपने खाली समय में अधिक्तर समय जब पढ़ाई कर रहे होते हैं या कुछ नोट्स लिख रहे होते हैं तो आप अपने आप ही कागच में कोई ना कोई आगरती बनाते ही रहते हैं और क्या है उन आखरतियों के पीछे का सच आज क तागे हम आपको एक बहतर सुनहरा जीवन दे सकें और आज हम बात करेंगे कुछ खाज डूडल आकरतियों की जो हम अकसर अपनी नोटबूक या फिर अपने कागचों पर बनाते रहते हैं क्या है उनके पीछे की कहानी चलिए जानते हैं तोस्तों क्या आपको पता है कि में मतलब से बनाई जाने वाली वो आकरति आपके व्यक्तित्र के बारे में कितना कुछ बता सकती है अंग्रेजी में इसे कहते हैं टूडल करना अपने खाली समय में कहीं लोग कागच पर कुछ न कुछ लिखते या बनाते रहते हैं ये अलग-अलग बिना मतलब की आकृतियां जो हम बनाते रहते हैं उससे हमारे दिमाग का वो भाग प्रोथ साहित होता है जिससे हमें खोशी मिलती है। हमको भले ही ऐसा लगता है कि ये सिर्फ और सिर्फ हमारा टाइम पास है और इसका कोई मतलब नहीं है पर दोस्तों ऐसा नहीं है। ये डूडल यानिकी आगरती हमारी सोच हमारे व्यक्तित्व को बयान करती है। चली जानते हैं ऐसी डूडल आगरतीयों के क्या मतलब होते है दोस्तो इस श्रेणी में सबसे पहले आता है नाम, जी हाँ, अगर आप अपना नाम खाली समय में अधिकतर बारी लिखते रहते हैं, तो ये बहुत ही अलग प्रकार से मतलब रखता है तो दोस्तो अगर आप अपना नाम बड़े अक्षरों में लिखते हैं, तो इसके पीछे का क्या रहस्य है वो भी जानते हैं अगर आप अपना नाम बड़े अक्षरों में लिखते हैं तो इसका मतलब है कि आपका स्वभाव काफी मोह किस्म का है जिस वज़े से लोगों का आपका साथ बहुत भाता है वही अगर आप छोटे अक्षर में लिखते हैं तो ये इस बात का संदेश है कि आप में आत्मसम्मान की कमी है आप अपने आप पर भरोसा करते हैं लेकिन बहुत कम और करतराते हैं अपने उपर भरोसा करने से वहीं दोस्तों अगर नाम के नीचे आप लखीर खीशते हैं यानि कि एंडरलाइन लगाते हैं तो आप अपने आपको बहुत ज्यादा महत देते हैं यानि इंपोर्टन्स देते हैं किसी और का नाम अगर आप बार बार लिखते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप जुरूरी सोभाव के हैं और नाम के चारो और गोला बनाना इसका मतलब ये है कि आपको विश्वास आसानी से नहीं होता और आप अकिला रहना बहुत पसंद करते हैं यानि कि आप इंट्रोवर्ट किसम के आदमी हैं अब नाम से आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आकार की कई बार हम अलग-अलग प्रकार के आकार अपनी नूर्टबू को बनाते रहते हैं इसका मतलब क्या है? चलिए जानते हैं अगर आप डिबबा बनाते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप बहुत ही महनती हैं अगर आप त्रिकोर्ण जैसा अकार बना रहे हैं तो आपको ज्यान प्राप्ति में आनन दाता है और आप मुश्किलों से ड़ते हैं वहीं त्रिकोर्ण या अंदर त्रिकोर्ण आप किसी बात से असुरख्षित महसूस करते हैं तब ये आप ऐसे आकरिती बनाते हैं वहीं अगर आप स्कुएर बनाते हैं तो आपको अपने रिष्टों में स्थिरता और सुरख्षा अच्छी रगती है वहीं अगर आप अपने नोटबुक पर गोल आकार यानि की सरकल बना रहे हैं तो आपका स्वभाव सच्छा और प्रेम यह है सितारे या हीरा बना रहे हैं तो आपकी कल्पना की कोई सीमा नहीं है आप बहुत ही उमंगी सोभाव के हैं वहीं स्पाइरल या स्वीडल्स या फिर स्पीला जैसे आकार बना रहे हैं तो आपके जिन्दगी में दिशा की कमी है वहीं अगर बार बार आप अपनी नोटबुक पर दिल बना रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि आप रोमेंटिक स्वभाव के आद्वी हैं वहीं दिल के साथ अगर आप तीर बना रहे हैं तो आपको दिन में सपने देखना बहुत पसंद है और आप आदर्श वादी सोच रखते हैं वहीं अगर तूटा हुआ दिल बना रहे हैं तो यानि कि आप दुखी है वहीं अगर दिल के अंदर आप दिल बना रहे हैं तो आप शर्मीले स्वभाव के व्यक्ति हैं अब बात करते हैं वस्तूओं की यानि की सबजिया, फल, पत्ते, नुकीले पत्तिया इन सबकी दोस्तों अगर आप सबजिया बना रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि आपकी मूँ लावश्चक्ताइं बढ़ती जा रही है वही फल बना रहे हैं तो आपकी सोच काल मुख प्रकार की है पत्ते बना रहे हैं तो आपको पडियावरण से प्यार है गोलाकार की पत्ते बना रहे हैं तो आप अधिकतर समय खुश रहते हैं नुकीली पत्ते बना रहे हैं तो आप किसी से भी अपनी आलोशना नहीं सुन सकते वहीं हवाई जहाज आपको अपनी वर्तमान स्थिती से दूर चले जाने का मन करता है वहीं दोस्तों अगर आप कुत्ते बना रहे हैं तो आप अपनी जिल्बगी में अकिलापन महसूस कर रहे हैं अगर आप हंस के चित्र बना रही हैं, तो इसका मतलब है कि आप एक सुखदाई रिष्टे में हैं, वहीं बिस्तर या लिबस्टेक या गाडिया बना रही हैं, तो आप कालमुक सोचके हैं, वहीं अगर इंसानों की बात करें कि इंसानों की भी कोई आकरतियां होती हैं, तो अगर उसको भी आप डूडल में ढाल रहे हैं तो उसके पीछे का क्या महतु है वो भी जानते हैं। दोस्तों अगर आप बंद आखे बना रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप अपने अंदर जाकने से कतराते हैं। छोटी आखे आप इंट्रोवर्ट यानि कि अंतर मुखी सुभाव की हैं। बड़ी आखे आप बहुत जल्दी भावुक हो जाते हैं। पतले होट तो आपके जिन्दगी में अभी कोई प्रेम का संबंद नहीं जुड़ पाया है। मोटे होट आपको अपने उपर पूर तरीके से विश्वास है। खुले होट यानि कि आपको एक हम सफर के तलाश है। और बच्चों के चित्र यानि आपको अपनी जिन्दगी में दिशा के तलाश है। तो दोस्तों ये सब ही डूडल आगरतियां कहीं न कहीं आपके स्वभाव आपके व्यक्तित्र के बारे में कुछ न कुछ बया करती रहती हैं। तो दोस्तों आशा है कि आपको इससे बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और अकली भार हमारे वीडियो देखने के बाद आप किसी के भी व्यक्तित्र को आसानी से पहचान सकते हैं। अगर आप क्लास, स्कूल या फिर घर पर हैं और आपका कोई मित्र, आपका बच्चा या आपका कोई साथी नोटबुक पर कुछ इस प्रकार की आखरतिया बना रहा हैं। तो कहीं न कहीं आप उनके स्वभाव और उनके व्यक्तित्र को आसानी से समझ पाएंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो हेल्दी इंडिया को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेर करें ताकि हर किसी को, हर किसी के डूडल्स के अनुभव को और आकरतियों के अनुभव को पहचान पाएं और उनके व्यक्तित्र और उनक के लिए बहुत बहुत दानेवाद